अगली खबर की और रुक कर लेता है, इस वक्त की अगली खबर भी राजुधानी खुपाल सही है कॉंग्रस की सलहकार समिती की बैठक होनी है, तो ये बैठक होगी एक मैठपूर्ण बैठक फिर कह सकते हैं, कॉंग्रस में भी लगतार बैठकों को दौर चल रहा है 12 माई को सलहकार समिती की बैठक होनी है, कॉंग्रस के वचन पत्र को लेकर चर्चा होगी सभी वर्गों से राय के बाद ये वचन पत्र कॉंग्रस का तयाह होगा और इसी के लिए ये बैठक की जा रही है, सलहकार समिती की एक महतपूर्ण बैठक कमलात के निवास पर ये बैठक होगी समिति की बैठक में सभी सदस्य से मौजूद रहेंगे तो बलकुल वचन पत्र को लेकर एक महत्पूंट बैठक राय शलह मशूरा होगा उसके बाद ये वचन पत्र तयार किया जाएगा इसके लिए चर्चा की जाएगी सलकार समिति की बैठक है 12 माई को ये बैठक होनी है वचन पत्र को लेकर इस बैठक में चर्चा होगी किस प्रकार का वचन पत्र तयार होगा उसके लिए यहाँ पर चर्चा की जाएगी सभी बर्गू से रगाय मश्वेरे के बाद ही वचन पत्र तयार किया जाएगा कमलनात के नवास पर मैध कूंट बैठक होने वाली है सलहकार समीती की ये बैठक जो इसमें वच्छन पत्र को लेकर चरचा की जाएगी और समीती की बैठक में सभी सदूर से मौजूद रहने वाले हैं जातर जानकारी के लिए सीधा रूख कर लेते हैं समाधाता दुश्यन तुझी का दुश्यन तुझी का इसमीती की बैठक होनी है और कौन कौन इस बैठक में शामिल होगा और वच्छन पत्र को लेकर खास तोर से चरचा होगी तो कुछ खास इस वच्छन पत्र में रह सकता ह इस बाद देखें लगबग बारा से पंदरा सदस इस बचनपत्र समीथी सराकार समीथी में बनाए गए हैं और इन सदस्यों की उपस्तिति यहां पर अनिवारे की गई है जब यह बैटक होगी तो कहीं ने कहीं तमाम सारी सदस्य हैं वो इस बैटक में मौझूद रहेंगे जिस तरीके से अगर पूरे समीथी के अद्यक्श की बात कि जाये तो फूर्व विधलान सवाओ पात्यक्श राजैन सिंग्ष लिश्य समीथी का कॉंगरर्स ने अद्यक्श बनाया है और उनकी अद्यक्शता में बैटक जब कमलनाथ के वंगले पर अउजवीट होगी तो कहीं ने कहीं कम लाहतो सामिल हूंगे हैं साती साथ पूर्ग नेता पतिपक्ष जो एस बेठक पमें की सामिल होंगे और चिल्ट यहूं से कंग्रेश को बचन पत्र में किनकल बचन को सामिल करना है कौन-कोन से हैं से बिंदू होंगे तमाम सारे बिंदूओं पर इसमें चर्चा होगी और चर्चा के बाद अपने वचन पत्र की जो बनाने की प्रक्रिया है वो कॉंग्रेस शुरू करेगी चुकि एक बड़ी बैठाक इसको कहा जा सकता है क्योंकि 2023 की ही तैयारियां हैं लेकिन तो 2023 की तैयारियां लगब कर देड़ साल पहले कॉंग्रेस में शुरू करती है तो यह जरूर माना जाए कि कॉंग्रेस भी 2023 के जो बिधानसवाद चुनाओंगे उनको हलके में नहीं लेना चाहती है और कहीं न कहीं कोशिश ये की जा रहे है कि अभी से इसकी तैयारियां की सुरू की जाएं ताकि जब 2023 आएगी तो ज्यादा प्रक्रिया ज्यादा काम करने की जरूरत नहीं होगी सिर्फ जमीन पर उतर कर जंता के बीच में जाकर बात करने की जरूरत होगी तो ऐसे में अब जो पूरी कागजी प्रक्रिया जो है वो क बचन पत्र में सामिल किया जाए तो ऐसी तमाम सारी चर्चाएं इस बैठक में होंगी और तमाम सारे लोग जो हैं वो कहीं न कहीं अपनी सहमती जताते हुए इन बिंदूओं पर चर्चा करेंगे और अगर सहमती होती है तो इन बिंदूओं को बचन पत्र में सामिल करेंगी जिन पर बैठक में चर्चा होगी और उसके बाद बैठक की जो साहर्थक्ता है वह भी सिद्धो पाएगी ऐसे में कोशिश यह की जा रही है कि है कि पूरव प्रदेश अधियक्ष यह जो में को सके जो समीती बनाई गई ओस उसमीत के सदस्थ भी इस बेठक में सामिल हो ताकि कहीं ने कहीं जो जो बिंदू जो आप पिछली बार छूट गए थे या भी यह कहें कि जो पिछले तीन साल में नए जो मुद्दे उभर कर सामने आए हैं उन पुद्दों को भी इसमें बचन पत्र में सामिल किया जा सके और कहीं ने कहीं जनता को जनता के बीच में जाकर उनका हित और अनहित भी बताया जा सके तो तबाम सारी बाते हैं इन तमाम सारी बातों को लेकर बैठक आउजित की गई है हलाकि यह पहली बैठक इसके बाद तम कौन-कौन से यह से मुद्दे होंगे जो बचन पत्र में सामिल किये जाएं। विल्कुल दुश्यंत जी शलव मश्रोवर के बाद ही जो है तमाम मुद्दो को शामिल कर बचन पत्र तयार किया जाएं।